आज हम लोग बनाएंगे बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी हैदराबादी egg खगीना। चलिए इसे बनाते हैं। egg खगीना बनाने के लिए सबसे पहले गैस में एक पैन रखें। पैन को अच्छी तरह से गरम कर ले। गरम पैन में
तेल डाले, तेल को अच्छी तरह से गरम कर ले। गरम तेल में ही
ये हाफ टेबल स्पून के करीब राई है, इसे डालें। आप चाहे तो जीरा या फिर तेज़पत्ता या फिर कुछ खड़े मसाले भी डाल सकते हैं। मैं सिर्फ राई डाल रही हूँ। इसमें ही ये दो कटी हुई प्याज डालें, ये बारीक कटी हुई है, इसमें थोड़ा प्याज ज़्यादा लगता है। प्याज डालें और प्याज को अच्छी तरह से हल्का ब्राउन होने तक भून लें। ये देखिए इस तरह से भुनना है। प्याज को अच्छी तरह से भुनना बहुत ज़रूरी है, तभी आपकी जो सब्जी का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छी आती है। प्याज हमारे भून चुके हैं। इसमें ही lal mirch Pawder, haldi Pawder और स्वादानुसार नमक डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ये देखिए इस तरह से मिक्स करना है। प्याज और मसालों को अच्छी तरह से भुनने के बाद में इसमें ही ये दो बड़े बारीक कटी हुई टमाटर हैं, इसे डालें और टमाटर को अच्छी तरह से पका लें। ये देखिए इस तरह से पकाना है। इन्हें तब तक पकाएं जब तक कि इनमें से तेल छूटने ना लगे टमाटर में से, तब तक टमाटर को अच्छी तरह से पका लेना है। ये देखिए हमारे जो टमाटर है अच्छी तरह से पक गया है। इसमें ही पानी डालें। पानी आप अपने ज़रूरत के हिसाब से डाल सकते हैं। आपको जितना थिक ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से आप पानी डालें। पानी डालने के बाद में ये जो पानी वाले मसाला है इन्हें अच्छी तरह से कम से कम एक बॉईल आने तक पका लें। ये देखिए हमारे जो मसाला है उसमें एक बॉईल आ गया है। उसके बाद में इसमें क्या करना है, अंडे को डालना है फोड़कर। ये मैं चार अंडा ली हूँ, आप चाहे तो ज़्यादा या कम भी ले सकते हैं। ये अंडे को फोड़कर डालें। देखिए इस तरह से डालना है। चाकू की सहायता से आप फोड़कर डाल सकते हैं। ये देखिए ये मैं पहली अंडा डाली हूँ, दूसरी अंडा डाली हूँ, तीसरी अंडा और ये चौथी अंडा। इस तरह से आप अंडा को डालें। याद रखें अंडे को जब आप डाल रहे हैं तो थोड़े दूर दूर में डालें, मतलब कि एकदम चिपका चिपका के अंडे को ना डालें, क्योंकि क्या होता है ये पकने के बाद में और ज़्यादा मतलब कि फैल जाती है। इसलिए क्या करें, इन्हें थोड़ा दूर दूर डालें। अंडे को डालने के बाद में इन्हें ढक कर कम से कम दो से तीन मिनट अच्छी तरह से लो मीडियम गैस में पका लें। इन्हें चम्मच बिल्कुल नहीं चलाना है। अगर आप चम्मच चलाओगे तो क्या होगी, जो आपके अंडा है वो फूट फूट जाएगी और बिल्कुल भी दिखने में अच्छी नहीं लगेगी। इसलिए इन्हें चम्मच ना चलाए, बिना चम्मच चलाइए ढककर कम से कम दो से तीन मिनट पका ले। ये देखिए दो से तीन मिनट हो गया है। हमारी जो अंडा है कितनी अच्छी तरह से पकी है, इसका कलर कितना सुंदर दिख रहा है और इसमें जो अंडे का चार चांद है कितना सुंदर लग रहा है। ये देखिए हमारी जो अंडा है कितनी अच्छी तरह से पक गई है। ये अंडे में जो चार चांद दिखाई दे रही है ना आपको, कितना सुंदर लग रहा है। इस तरह से बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी अंडे की सब्जी बना ले। गैस बंद कर दे। हमारी जो सब्जी है ये पक गई है। इसमें आप चाहे तो ऊपर से बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल सकते हैं। हरी धनिया से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसे गर्मा गर्म ही आप चावल या रोटी के साथ में खाने के लिए सर्व करें। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा मसालों की ज़रूरत नहीं है। हमारे पास में जो टमाटर और प्याज है उसी से हम लोग ये अंडे की सब्जी बहुत ही आसानी से और बहुत ही झटपट बना सकते हैं। इस तरह से बनाए, खाएँ। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।